समाजवादी पार्टी के मुखिया Akhilesh Yadav ने ट्विटर पर लिखा कि 14 अप्रैल को अंबेडकर जयंती पर Dalit Diwali मनाई जाए। उनके इस ट्वीट पर अखिलेश घिर गए और ट्रोलर्स ने उन्हें माफ़ी मांगो अखिलेश से ट्विटर पर ट्रेंड कर दिया। लोकसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी मिलकर चुनाव लड़े हैं। करारी हार के बाद यह गठबंधन टूट गया और दोनों दलों के बीच बड़ी दरार आ गई। अब Akhilesh Yadav ने दलितों को लुभाने के लिए 14 अप्रैल को Dalit Diwali बाबा साहेब की जयंती 14 अप्रैल को समाजवादी पार्टी Dalit Diwali मनाएगी, Akhilesh Yadav ने ट्वीट करते हुए बताया। जय भीम दोस्तों, मैं Jyoti अंबेडकर और आप देख रहे हैं Samta Awaaz TV. Dalit Diwali क्या होती है? क्या आज से पहले भी यह Dalit Diwali मनाई गई है? और Dalit Diwali मनाकर Akhilesh Yadav क्या दिखाना चाहते हैं कि बाबा साहेब सिर्फ दलितों के नेता हैं या बाबा साहेब का बलिदान दलितों के लिए था? समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने कहा कि भाजपा की राजनीति के अमावस्या काल में संविधान खतरे में है। बाबा साहेब ने स्वतंत्र भारत को नई रोशनी दी थी, इसलिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती पर 14 अप्रैल को समाजवादी पार्टी Dalit Diwali मनाएगी। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र की संस्थाओं को कमजोर करने में भाजपा ने जरा भी संकोच नहीं किया है। संविधान में वर्णित विश्वास, धर्म, उपासना और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को अप्रभावी कर दिया है। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की अवधारणा को समाप्त कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार पूरी तरह बदले की भावना से काम कर रही है। बाबा साहेब ने संविधान में प्रतिष्ठा और अवसर की समता की जो गारंटी दी थी, उसकी अवहेलना करते हुए अब भाजपा सरकार आरक्षण समाप्त करने की भी कोशिश में है। नफरत और समाज को बांटने की राजनीति चलाकर भाजपा ने पूरे समाज में जहर घोल दिया है। परस्पर विभेद और विषेद की ताकतों को बढ़ावा दिया जा रहा है। अखिलेश के निर्देश पर सपाई 14 अप्रैल को देशव्यापी Dalit Diwali मनाएँगे। प्रदेश के प्रत्येक जिले और देश भर में कार्यकर्ता शाम को समाजवादी पार्टी कार्यालय, अपने घरों पर सार्वजनिक स्थल या डॉक्टर अंबेडकर की प्रतिमा स्थल पर दीपक जलाकर श्रद्धा के साथ नमन करेंगे। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav ने प्रदेश और देशवासियों से आह्वान किया है कि 14 अप्रैल को बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती पर Dalit Diwali मनाएँगे। माना जा रहा है कि यूपी में दलित वोटों का समीकरण साधने के लिए सपा प्रमुख ने यह दांव चला है, क्योंकि अगले साल शुरुआत में ही विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में देखना होगा कि सूबों का दलित मतदाता क्या मायावती का साथ छोड़कर Akhilesh Yadav के साथ आएगा।
समाजवादी पार्टी के मुखिया Akhilesh Yadav ने ट्विटर पर लिखा कि 14 अप्रैल को अंबेडकर जयंती पर Dalit Diwali मनाई जाए। उनके इस ट्वीट पर अखिलेश घिर गए और ट्रोलर्स ने उन्हें माफ़ी मांगो अखिलेश से ट्विटर पर ट्रेंड कर दिया। लोकसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी मिलकर चुनाव लड़े हैं। करारी हार के बाद यह गठबंधन टूट गया और दोनों दलों के बीच बड़ी दरार आ गई। अब Akhilesh Yadav ने दलितों को लुभाने के लिए 14 अप्रैल को Dalit Diwali मनाने की बात कही है। हालाँकि उनके इस आह्वान पर वह बुरी तरह से घिर गए हैं। ट्विटर पर माफ़ी मांगो अखिलेश टॉप ट्रेंडिंग में है। अखिलेश ने बीएसपी के कोर वोटरों पर पेड़ बनाने के लिए 14 अप्रैल को अंबेडकर जयंती पर Dalit Diwali मनाने का फैसला किया है। उन्होंने इस मामले में ट्वीट भी किया। उन्होंने ट्विटर पर लिखा, भाजपा के राजनीतिक अमावस्या के काल में वो संविधान खतरे में है, जिससे बाबा साहेब ने स्वतंत्र भारत को नई रोशनी दी थी। इसलिए बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती 14 अप्रैल को समाजवादी पार्टी यूपी देश और विदेश में Dalit Diwali मनाने का आह्वान करती है। इस पर एक यूजर ने लिखा कि कनाडा में अंबेडकर जयंती को समानता दिवस के रूप में मनाया जा रहा है और अखिलेश भारत में लोगों को बांटने की बात कर रहे हैं। लोगों ने लिखा कि अंबेडकर जी कहते थे कि हम सिर्फ भारतीय हैं और Akhilesh Yadav भारत के लोगों को बांटने की कोशिश कर रहे हैं। किसी ने लिखा कि इस तरह के ट्वीट से अखिलेश ने अंबेडकर जी को सिर्फ दलितों तक सीमित कर दिया। Akhilesh Yadav की बातों से ऐसा प्रतीत होता है Akhilesh Yadav महान निर्माता बाबा साहेब को सिर्फ दलितों का नेता साबित करना चाहते हैं। बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भारत के निर्माता हैं। उनका संविधान हर किसी को बराबरी से जीने का अधिकार देता है। बाबा साहेब का संविधान जाति, धर्म, लिंग, भाषा, संस्कृति किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं करता। बाबा साहेब ने देश को क्या कुछ नहीं दिया। बाबा साहेब ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बनवाया, काम के घंटों को 12 की जगह 8 घंटे कराया, लेबर लॉ लागू किया, महिलाओं को सम्मान मताधिकार दिलाया, महिलाओं के लिए मैटरनिटी लीव जैसी सुविधा दिलाई, हिंदू महिलाओं को तलाक, संपत्ति और बच्चा गोद लेने का अधिकार दिलाया। क्या यह सिर्फ दलित महिलाओं के लिए था? फिर क्यों Akhilesh Yadav उन्हें सिर्फ दलितों का नेता साबित करना चाहते हैं?
डॉक्टर अंबेडकर ने भारत में बड़ी बड़ी इंडस्ट्री स्थापित की। देश की आर्थिक नीतियाँ ढंग से बन पाए, इसके लिए उन्होंने योजना आयोग बनाया। क्या इससे सिर्फ़ दलितों को फ़ायदा हुआ है? बाबा साहेब ने देश के कई बड़े बांधों की परियोजना बनवाई। बाबा साहेब की बात की जाए, उन्होंने हमारे देश के लिए काफ़ी कुछ किया है। फिर भी कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि बाबा साहेब सिर्फ़ दलितों के नेता थे। उन्होंने दलितों के लिए ही सारे काम किए हैं। जो भी योजनाएँ बाबा साहेब ने बनवाई, क्या Akhilesh Yadav यह बता सकते हैं कि यह सारी योजनाओं का फ़ायदा क्या सिर्फ़ दलितों को दिया जाता है, आम जनता को नहीं? Akhilesh Yadav को ऐसा क्यों लगता है कि बाबा साहेब की जयंती पर Dalit Diwali मनाई जानी चाहिए? जिस व्यक्ति ने बाबा साहेब को जाना है, पढ़ा है, उनके योगदान को महत्व दिया है, वह व्यक्ति कभी Dalit Diwali जैसी आयोजन की बात ही नहीं कर सकता। और जो ऐसा करना चाहता है, उसने ना ही बाबा साहब को पढ़ा है और ना ही उन्हें अंबेडकर बात की समझ है। इस बारे में आपके क्या विचार है और हमारा वीडियो आपको कैसा लगा, कमेंट सेशन में लिखना ना भूलें। दीजिए मुझे इजाज़त, मैं हूं Jyoti Ambedkar, फिर मिलूँगी आपसे ऐसी ही किसी खबर के साथ। जय भीम, नमो बुद्धाय।
सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल Samta Awaaz TV को, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें सबसे पहले हमारी वीडियो देखने के लिए।
समाजवादी पार्टी के मुखिया Akhilesh Yadav ने ट्विटर पर लिखा कि 14 अप्रैल को अंबेडकर जयंती पर Dalit Diwali मनाई जाए। उनके इस ट्वीट पर अखिलेश घिर गए और ट्रोलर्स ने उन्हें माफ़ी मांगो अखिलेश से ट्विटर पर ट्रेंड कर दिया। लोकसभा चुनाव में बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी मिलकर चुनाव।
सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल Samta Awaaz TV को, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें सबसे पहले हमारी वीडियो देखने के लिए।